priyanka gandhi wayanad से चुनावी मैदान में उतरने जा रही हैं, लेकिन इसके पीछे rahul gandhi की एक बड़ी रणनीति है और ये पूरी इनसाइड स्टोरी क्या है आपको इस वीडियो के जरिए मैं बताऊंगी, इसलिए वीडियो को आप पूरा देखिएगा। लेकिन उससे पहले अगर News18 India के हमारे यूट्यूब चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। बावन साल की उम्र में priyanka gandhi अपने जीवन का पहला चुनाव लड़ रही हैं। सीट चुनी है दक्षिण भारत के केरल राज्य की वायनाड, वही वायनाड जहां से rahul gandhi दो बार सांसद का चुनाव जीत चुके हैं। राहुल के रायबरेली सीट रखने और वायनाड छोड़ने के बाद प्रियंका की एंट्री चुनावी राजनीति में हो रही है। वैसे तो राजनीति में कदम रखने वाला हर कार्यकर्ता चुनावी राजनीति के जरिए संसद पहुंचने का सपना देखता है, लेकिन priyanka gandhi को यह मौका काफी देर से मिला है। हालांकि priyanka gandhi wayanad से यूं ही नहीं उतर रही हैं, इसके पीछे भी दरअसल गांधी परिवार की एक बड़ी रणनीति बताई जा रही है। priyanka gandhi राजनीति में सोनिया गांधी के प्रचार के जरिए जुड़ी, उसके बाद rahul gandhi के चुनावी कार्यक्रम की पूरी कमान उनके पास आ गई। इसके बाद वो अमेठी और रायबरेली की कर्ता धर्ता बन गई। मां और भाई दोनों के चुनाव की बागडोर उनके ही हाथ में रही। सोनिया की उम्र ढलने और rahul gandhi के राष्ट्रीय फलक पर, फलक पर उभरने के दौरान priyanka gandhi पूरी तरह अमेठी और रायबरेली पर अपना ध्यान केंद्रित कर चुनाव लड़वाती रही। इसके लिए पूरी तैयारी उन्होंने की, लेकिन इस बीच प्रियंका ने खुद को साबित भी किया। हाल तक उन्होंने rahul gandhi के रायबरेली जाने के फैसले के बाद अमेठी की कमान संभाली और किशोरी लाल शर्मा के चुनाव की कमान अपने हाथ में उन्होंने ले ली। अमेठी से जीत और रायबरेली से rahul gandhi के रिकॉर्ड मतों से जीतने के बाद सोनिया गांधी पर प्रियंका को इनाम देने का दबाव भी बढ़ गया। वायनाड सीट खाली करने के rahul gandhi के ऐलान के साथ ही मौका भी आया और दस्तूर भी प्रियंका को चुनाव लड़वाया जाए। गांधी परिवार को भी यह फैसला लेने में ज्यादा वक्त नहीं लगा। अब आपको ये बताते हैं कि प्रियंका ने वायनाड को ही क्यों चुना है, वायनाड से उन्हें क्यों लड़वाया जा रहा है। सवाल यही है कि वायनाड से उन्हें लड़वाया क्यों जा रहा है, तो इसके पीछे rahul gandhi की उत्तर और दक्षिण की राजनीति को साधने की रणनीति है। rahul gandhi ये मानते हैं कि जब अमेठी ने दगा दिया तब उनको सुदूर दक्षिण के वायनाड नहीं बचाया। वायनाड के लिए rahul gandhi के मन में इज्जत इतनी बढ़ गई कि वायनाड छोड़ने का फैसला लेना उनके लिए काफी मुश्किल हो गया था। उधर केरल और वायनाड के लोगों ने एक सुर में मांग की कि राहुल अगर वायनाड छोड़ रहे हैं तो गांधी परिवार के ही किसी सदस्य को यहां से चुनाव लड़ना चाहिए। स्वाभाविक है वो नाम प्रियंका का ही होता और हुआ भी वही। केरल और वायनाड ने 2019 और 2024 दोनों लोकसभा चुनाव में कांग्रेस का जमकर साथ दिया। केरल के लोगों ने लोकसभा में सीटों से कांग्रेस की झोली भर दी। rahul gandhi उस आधार को खोना नहीं चाहते और इसलिए भी priyanka gandhi को टिकट देना सियासी मजबूरी भी बन गई। अब यहाँ ये समझिए गांधी परिवार की ये बड़ी रणनीति कैसे है।
अब कांग्रेस को उत्तर में पुनर्जीवित करने का जो जिम्मा है वो पार्टी rahul gandhi के कंधे पर दे चुकी है और दक्षिण भारत में rahul gandhi इस मिशन में काफी सफल भी रह चुके हैं। अब उत्तर भारत के साथ पूरे देश में rahul gandhi पार्टी का मजबूत आधार तैयार करने का काम जो है वो पूरा करते हुए दिखाई देंगे। दक्षिण के लोग priyanka gandhi के सहारे खुद को गांधी परिवार से पहले की तरह ही जुड़ा हुआ महसूस करेंगे। वैसे भी कांग्रेस ने मजबूती के लिए हमेशा ही दक्षिण का रुख किया है। इंदिरा गांधी के चिकमंगलूर या फिर मेडक से चुनाव लड़ने की बात रही हो या फिर सोनिया गांधी के बेल्लारी से, इस परंपरा को rahul gandhi ने भी wayanad से चुनाव लड़कर निभाया है और अब priyanka gandhi भी वही करने जा रही हैं। लेकिन rahul gandhi के दिमाग में क्या है, रणनीति क्या है? देखिए, केरल में 2026 में विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं। यहाँ priyanka gandhi जमीन तैयार करेंगी और rahul gandhi सही समय पर आक्रामक चुनाव प्रचार के जरिए इस राज्य में पार्टी की सरकार की वापसी करवाएंगे। प्रियंका के लोकसभा सांसद बनने से लोकसभा में rahul gandhi को मजबूती मिलेगी। rahul gandhi पर लोकसभा में नेता विपक्ष का पद देने का लेने का दबाव है और संभवतः वो इसे स्वीकार भी कर लेंगे। क्योंकि rahul gandhi को पूरे देश में दौरे और पार्टी के पक्ष में प्रचार करना है, इसलिए संसद में rahul gandhi की अनुपस्थिति में प्रियंका एक ताकत बनकर विपक्षी सांसदों का नेतृत्व कर सकती हैं। सोनिया गांधी अब राज्यसभा जा चुकी हैं और इसे ऐसे भी समझिए कि दो हज़ार उनतीस की भी ये तैयारी है। कुल मिलाकर लोकसभा चुनाव दो हज़ार उनतीस के लिए कांग्रेस ने अभी से ही तैयारी शुरू कर दी है। कांग्रेस पार्टी भले ही इंडिया गठबंधन के बैनर तले दिख रही है, लेकिन निन्यानवे सीटें जीतने के बाद उसे अपने दम पर अगले चुनाव में दो सौ बहत्तर भी दिखाई देने लगा है। और यही वजह है कि rahul gandhi ने प्रियंका को चुनावी मैदान में उतारकर पूरे दमखम और दोगुनी ताकत से दो हज़ार उनतीस की तैयारी शुरू कर दी है और ये तैयारी है दो सौ बहत्तर सीटों की। आपको क्या लगता है, ये जो रणनीति कांग्रेस पार्टी ने तैयार की है, rahul gandhi ने तैयार की है, ये कितनी कारगर साबित होगी कांग्रेस के लिए? हमें कमेंट सेक्शन के जरिए आप बता सकते हैं।